अभिजीत और आप देख रहे हैं स्टार इंफोटेक CNC. दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, यहाँ पे एक महीने का ट्रेनिंग दिया जाता है और उसके बाद तुरंत Placement भी दिया जाता है। अभी जो हमारा 27 September को बैच चालू हुआ था, 27 अक्टूबर को बैच कंप्लीट हो गया। इनका इंटरव्यू हुआ यहाँ पे कोल्हापुर में, अ, सोनाई इंडस्ट्री करके, देखिए सोनाई प्राइवेट लिमिटेड करके है। ये जो कंपनी है यहाँ पे कोल्हापुर शिरोली एरिया में है। अपने इंस्टीट्यूट से लगभग 20 किलोमीटर दूरी पे ये कंपनी है। तो यहाँ पे हमारे स्टूडेंट गए थे इंटरव्यू के लिए, CNC के भी और VMC के भी। इंटरव्यू दिया, इंटरव्यू में वो सिलेक्ट हो गए। दूसरे दिन उनको वापस इंटरव्यू के लिए बुलाया, दूसरे दिन फिर इंटरव्यू दिया और उसमें से उन्होंने क्या किए, 18 लड़के सिलेक्ट किए। लगभग इंटरव्यू के लिए गए थे 20-25 लड़के गए थे, ऊपर के 5-10 लड़के रिजेक्ट हो गए। 18 लड़के उन्होंने क्या कर दिए, सिलेक्ट कर दिए। 18 लड़के जो सिलेक्ट है उनके नाम यहाँ पे आप देख सकते हो, उनके कॉन्टैक्ट नंबर देख सकते हो, वो कहाँ से है, देखिए यूपी का है, बिहार का है, यूपी का है, बिहार का है, या झारखंड से भी है, वेस्ट बंगाल से भी है, छत्तीसगढ़ से भी है। मतलब अपने इंस्टीट्यूट में पूरे भारत से लड़के आते हैं सीखने के लिए और ये एक महीने का ट्रेनिंग कंप्लीट करते हैं। उसके बाद हम उनको इस प्रकार से Placement प्रोवाइड करते हैं। आप देख सकते हैं कि इनको यहाँ पे इनका एजुकेशन भी देखिए ज़्यादा नहीं है, C N C M C course हमारे यहाँ पे किया और टेंथ है, ट्वेल्थ है, टेंथ है, ट्वेल्थ है, बी एस सी है किसी का, कोई डिप्लोमा हुआ है, है ना, कोई ओनली कोर्स किया हुआ है। एजुकेशन लेवल भी इतना बड़ा नहीं है, एजुकेशन भी कम है, टेंथ ट्वेल्थ यानी कि ज़्यादा एजुकेशन नहीं है, लेकिन अपने कोर्स के बलबूते पे इनको यहाँ पे सैलरी कितना मिला है आप देख सकते हो। एक महीने का ही ट्रेनिंग किया है इन्होंने, आप देख सकते हो ग्रॉस सैलरी यहाँ पे दिख रहा है अठारह हजार एक सौ छियासी रुपए, सोलह हजार सात सौ इकसठ रुपए। इसमें उन्होंने क्या किया है, दो अलग-अलग कैटेगरी है, स्किल्ड और सेमी स्किल्ड। इसमें से कोई भी बंदा एक्सपीरियंस बंदा नहीं है, इन्होंने ट्रेनिंग किया हुआ है और ट्रेनिंग के, अ, बेस पे ये जाके वहाँ पे इंटरव्यू दिए और उनको इतना सैलरी यहाँ पे ऑफर किया हुआ है। आप देख सकते हो स्किल कैटेगरी में अठारह हजार एक सौ छियासी रुपये और सेमी स्किल, अ, कैटेगरी में सोलह हजार सात सौ इकसठ रुपये। ठीक है, बहुत सारे लड़के देखिए स्किल्ड में सिलेक्ट हुए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ लड़के, यानी कि 18 से 8 लड़के स्किल्ड कैटेगरी में सिलेक्ट हुए और 10 लड़के सेमी स्किल्ड कैटेगरी में सिलेक्ट हुए। अनस्किल्ड में कोई भी नहीं है यहाँ पे, ठीक है ना। ज़्यादातर नॉर्मली कोई लड़का अगर किसी कंपनी में जाता है तो वो अनस्किल्ड लेवल पे जाता है और अनस्किल्ड लेवल पे उसका सैलरी क्या हो जाता है, डाउन हो जाता है। लेकिन यहाँ पे हमारे जो लड़के गए वो सेमी स्किल और उसके बाद अगला लेवल होता है स्किल, यानी कि 2 नंबर और 3 नंबर कैटेगरी। 2 नंबर में सेमी स्किल, 3 नंबर में स्किल और 1 नंबर पे अनस्किल होता है। तो कुछ लड़के सेमी स्किल में है, कुछ लड़के स्किल में है। ये कोर्स करने की वजह से हुआ है। कोर्स करने की वजह से एक कैटेगरी उनका छूट गया, डायरेक्ट वो दूसरे लेवल पे आ गए, दूसरे पायदान पे आ गए सेमी स्किल पे। और कुछ लड़के जिन्होंने अच्छी प्रकार से ट्रेनिंग की, ठीक है, मेरा हंड्रेड परसेंट मैं देता ही हूँ, मैं थियरी प्रैक्टिकल प्रॉपर पढ़ाता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको भी अपना उसमें हंड्रेड परसेंट डालना पड़ता है, प्रैक्टिस करना पड़ता है लगातार। जितना हो सके प्रैक्टिकल करो, जितना हो सके प्रैक्टिस करो। मशीन है अपने पास, कोई झिझक नहीं है। सुबह सात बजे ओपन होता है इंस्टीट्यूट, रात को ग्यारह बारह बजे बंद होता है। जितना आप प्रैक्टिकल कर सकते हो उतना करो, परफेक्ट कर लो उसको, तो ये रिजल्ट आपका भी आ सकता है, आप भी स्किल्ड में जा सकते हो। अठारह हजार तक सैलरी है और ये आठ घंटे का है दोस्तों, आठ घंटे का सैलरी है अठारह हजार, ठीक है ना। यानी कि बारह घंटे का आप सोच सकते हो, अगर अठारह और बारह घंटे का कैलकुलेट करेंगे तो सत्ताईस तक जाएगा। यानी कि जो बंदा फ्रेशर है उसको बारह घंटे का लगभग सत्ताईस हजार मिलना, मतलब ये बहुत बड़ी बात है। किसी भी इंडस्ट्री में जाओ, डायरेक्ट बारह घंटे का सत्ताईस हजार अनस्किल को, यानी कि मुझे कुछ नॉलेज नहीं है, कुछ आता पीता नहीं है, लेकिन मेरे को इतना सैलरी मिला, ये मुमकिन नहीं है। तो इसके लिए ट्रेनिंग करना जरूरी होता है। हाँ, कंपनियों में आप डायरेक्ट जाओगे तो वहाँ पे नौकरी मिलने के चांसेस रहते हैं, आपको CNC vmc पे जॉब मिल सकता है, लेकिन सैलरीज में क्या होता है, डिफरेंस आ जाता है। सैलरी आपका आठ घंटे का नौ दस हजार ये सैलरी रहता है, ठीक है। अगर आपको सैलरी का लेवल बढ़ाना है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ट्रेनिंग करना पड़ेगा। और हमारे यहाँ पे ये एक ही महीने का ट्रेनिंग है, एक महीना ट्रेनिंग करो, अगले महीने तुरंत ये लेवल पे अगर आप पहुंच सकते हो, इतना सैलरी कमा सकते हो, तो क्या दिक्कत है इसमें, ठीक है। अब ये जो सैलरी है ग्रॉस सैलरी है, इसमें देखिए कटिंग क्या होगा तो पीएफ कटिंग होगा, लगभग दो हजार रुपये पीएफ कटिंग हो रहा है सबका, इक्कीस सौ दो हजार ये रेंज है। ईएसआईसी यानी कि मेडिकल फैसिलिटी कंपनी प्रोवाइड करती है, उसके लिए एक सौ छत्तीस रुपये मात्र यहाँ पे कट हो रहा है। और पीटी ये टैक्स होता है, ये दो सौ रुपये यहाँ पे कट हो रहा है। और इन हैंड सैलरी इनके कितने आ रहे हैं देखिए, पंद्रह हजार छह सौ अड़सठ रुपये, ठीक है, स्किल्ड का, और सेमी स्किल्ड का चौदह हजार चार सौ चौबीस रुपये। ये जो सैलरी है ये इनके हाथ में आ रहा है आठ घंटे का, ठीक है। अब जब ये बंदा बारह घंटा करेगा तो बारह घंटा करेगा तो सैलरी लगभग हो जाएगा सत्ताईस हजार के आसपास, उसमें से पीएफ कटिंग हो जाएगा लगभग दो की जगह तीन हजार कटिंग हो जाएगा, यानी कि सत्ताईस में से तीन गया चौबीस हजार, और ये थोड़ा थोड़ा सा बढ़ जाएगा, मतलब हजार दो हजार एक्स्ट्रा कट हो जाएगा, लगभग बाईस हजार इनके क्या हो जाएगा हाथ में आ जाएगा। और पीएफ के अकाउंट में लगभग तीन हजार जमा हो जाएगा, यानी पच्चीस हजार। और कंपनी का इसमें पीएफ जुड़ता है वो अलग से रहता है, क्योंकि जब आपके यहाँ से पीएफ कटता है तो कंपनी के बिहाफ पे भी कुछ पेमेंट कटता है और दोनों का मिल के वो पीएफ के अकाउंट में जमा होता है, तो वो भी बाद में आपको ही पैसा मिलने वाला है। बहुत लड़के क्या बोलते हैं कि सर इन हैंड चौदह हजार मतलब बहुत कम सैलरी है। भाई वैसा नहीं है, इन हैंड चौदह हजार है, लेकिन आप ये भी तो सोचो कि पीएफ में जो दो हजार जा रहा है, कंपनी का भी आ रहा है, तो दो दो चार हजार, ये चौदह ये चार है ना, गया कहाँ पे अठारह हजार पे गया, और ऊपर से बारह घंटा करोगे तो वो ओवर टाइम अलग से होता है। मतलब कैलकुलेशन थोड़ा अलग तरीके से होता है इसका। चौदह हजार ये ओनली इन हैंड है, इतना ही पकड़ के मत बैठो, क्योंकि पीएफ आप ही का है, पीएफ आप ही का है, पीएफ आपके ही अकाउंट में जाता है। हाँ, बस एक चीज होती है कि पीएफ ऐसा नहीं कि एक महीना काम किया पीएफ जमा हुआ तुरंत निकाल लिया, ऐसा नहीं होता है। पीएफ का एक रूल क्या है, मिनिमम छह महीना आपको पीएफ वहाँ पे जमा होना चाहिए। छह पीएफ जमा हो गए आपके तो उसके बाद आप पूरा पेमेंट आप वहाँ से विड्रॉ कर सकते हो। अगर विड्रॉ नहीं करते हो तो उसका परसेंटेज रहता है, ब्याज मिलता है उसके ऊपर, यानी कि सालाना जो ब्याज रहेगा वो उसमें जुड़ता जाता है, यानी वो अमाउंट जो है वो बढ़ती जाती है। एक प्रकार से बैंक अकाउंट जैसे ही ये प्रोविडेंट फंड का अकाउंट भी रहता है और ये आप ही का पैसा है, ये आप ही को मिलने वाला होता है बाद में, ठीक है। तो ये था हमारे September अक्टूबर बैच के कुछ अठारह लड़कों का रिजल्ट था। बाकी भी लड़के हैं, कुछ लड़के लगभग बीस लड़के हैं जो अल्ट्रा कंपनी में जा रहे हैं पूना में, और उनको आठ घंटे का ही चौबीस हजार रुपये सैलरी ऑफर किया हुआ है। काट पीट के उनके हाथ में आ जाएगा लगभग बीस हजार के आसपास आ जाएगा आठ घंटे का, ठीक है। बारह घंटा करेंगे तो वो बीस और दस यानी कि तीस हजार के आसपास चला जाएगा, और कटिंग में जो चार पाँच हजार जा रहा है वो अलग से, वो बाद में उनको मिलेगा ही मिलेगा। तो वो बीस लड़के हैं, ये अठारह लड़के हैं, यानी कि थर्टी एट स्टूडेंट, अड़तीस लड़कों का यहाँ पे लगभग Placement जो है वो क्लियर हो चुका है। कुल लड़के पचास थे, बचे बारह लड़के, उसमें से छह लड़के पंजाब के थे, वो अपने घर चले गए। वहाँ पे हमारा पंजाब में जतीन नाम का एक स्टूडेंट है, वो वहाँ पे उनका Placement करवाने वाला है, क्योंकि उसने ही उनको भेजा था, हमारे स्टूडेंट ने ही वो छह लड़के यहाँ पे भेजे थे, तो उनका Placement वहाँ पे होने वाला है। कुछ छह लड़के ऐसे जो एक्सपीरियंस थे, गुजरात के दो लड़के हैं उसमें, तो वो क्या बोले कि हम सर हमारी ही कंपनी में जाएंगे, हमारी जान पहचान है, हमें कोई Placement की ज़रूरत नहीं है। मतलब ये भी चीज़ है कि अगर आपके पास अपना जुगाड़ है, आपका कोई रिश्तेदार है, फैमिली है या कोई फ्रेंड है, उसी के कंपनी में आप जाना चाहते हैं तो बेझिझक जा सकते हैं। मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि ये हमने दिया है मतलब आपको यहाँ पे काम करना ही पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। अब ये अठारह लड़के हैं, सिलेक्ट तो हो चुके हैं, अब इनके ऊपर डिपेंड है कि इनको इस कंपनी में काम करना है कि नहीं करना है। हमारा कोई फोर्सफुली नहीं रहता कि भाई आपका Placement हो गया मतलब आपको इधर जाना ही पड़ेगा, ठीक है। हाँ, उनको अच्छा लगा, कंपनी अच्छा लगा, सैलरी अच्छा लगा, वो यहाँ पे ज्वाइनिंग कर सकते हैं। और कंपनी निकालता नहीं है, कोई भी कंपनी किसी भी स्टूडेंट को खुद से निकालता नहीं है। स्टूडेंट अगर वहाँ पे लापरवाही करेगा, मतलब मशीन का बार बार एक्सीडेंट करना, गाली गलौज करना, अगर या टाइम पे काम पे नहीं जाना, ऐसे कुछ गलतियां करता है, तो पहले उसको एक दो बार बताया जाता है कि भाई ऐसा मत करो। उसके बाद भी अगर वो नहीं सुनता है तो फिर निकाला जाता है। अगर आपका काम सही है, सब सही है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आती है, आपको कंपनी निकालती नहीं है। तो इस प्रकार से यहाँ पे लगभग थर्टी एट स्टूडेंट का हमने Placement किया है। छह लड़के गांव चले गए, छह लड़के अपने बेस पे चले गए, ऐसे पचास लड़कों का पूरा ये क्लियर हो चुका है बैच।
अगला जो बैच है हमारा 20 नवंबर को चालू होने वाला है। अगर आपको भी ऐसे ही सीखना है, एक महीना ही समय देना है आपको, एक महीने में आपका ये ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगा। अगले महीने तुरंत आपको जॉब भी मिल जाएगा और आपका काम चालू हो जाएगा। और जो खर्चा आता है ट्रेनिंग का, वो भी लगभग इसी के बराबर है। CNC का रहना, खाना, चाय, नाश्ता, ट्रेनिंग सारा खर्चा मिला के, सर्टिफिकेट, थ्योरी, प्रैक्टिकल सब मिला के लगभग 19,500 फीस है। VMC का 22,000 है। आपको सैलरी ही लगभग इतना मिल रहा है कि एक महीने के सैलरी में जितना आपने खर्चा किया था सारा का सारा पेमेंट आपका निकल जाएगा। अगले महीने से वो आपका प्रॉफिट ही है ना, वहां पे आपको थोड़ी ही किसी को पैसा देना है। तो एक महीना इतना खर्चा करो, अगले महीने उतने की ही सैलरी पाओ और वहां से फिर आपका लाइफ चालू हो गया। तो इस प्रकार से है, ट्रेनिंग बहुत बढ़िया मिलेगा, सारी फैसिलिटी यहाँ पे अवेलेबल है। और भी कुछ जानकारी आपको चाहिए, नीचे मैंने नंबर दिया है, आप मुझे कॉल कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, या पूरी जानकारी हमसे ले सकते हैं। हमारा जो चैनल है स्टार इंफोटेक CNC, इसको सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसमें इसी प्रकार से मैं बहुत सारे वीडियो अपलोड करता हूँ। स्टूडेंट के रिव्यू के वीडियो होते हैं, हम कैसे प्रैक्टिकल देते हैं उसके भी वीडियो होते हैं, थ्योरी कैसे पढ़ाया जाता है या Placement कैसे दिया जाता है। बहुत सारे वीडियो तो मैंने कंपनी के गेट पे जाके भी बनाए हुए हैं, स्टूडेंट के साथ भी बनाए हुए हैं। तो अगर आपको ये सब कुछ देखना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़रूर आइए ट्रेनिंग के लिए, आपको भी Placement मिल सकता है। Thank you.